नमस्कार दोस्तों, मैं MAYUR SURYAVANSHI आपका स्वागत करता हूँ Suryavanshi academy के इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज हम कुछ रोचक जानकारियाँ प्राप्त करने वाले हैं उन तथ्यों के बारे में जो अधिकतर पूछे जाते हैं आपकी Compitition exam में। जैसे कि आज हमने टॉपिक लिया है भारत में यूरोपीय कंपनियों का आगमन, और इस टॉपिक से साधारणतः हम सभी विद्यार्थी इस टॉपिक को बहुत ही हल्के में लेते हैं और सोचते हैं कि हाँ, हमें तो पता है कि कौन-कौन सी कंपनियां कब कब आई थी और क्या-क्या काम हुआ था, और इसको हम सरसरी निगाहों से पढ़ते हैं और छोड़ देते हैं। तो यहाँ से बहुत सारी गलतियाँ हो जाती हैं एग्ज़ाम्स में। तो ऐसा कभी मत कीजिएगा, किसी भी टॉपिक को अगर आप पढ़ते हैं तो गहनता से और बहुत ही शांति से उसे पढ़ने की आवश्यकता होती है। तो आज आप जैसा कि इस वीडियो को देख रहे हैं, तो अब हम बात कर ही लेते हैं कि भारत में यूरोपीय कंपनियों का आगमन कैसे हुआ। अत्यंत प्राचीन काल से ही विदेशियों का भारत में आना जाना तो होता रहा है, आपको पता ही है, और भारत की व्यापारिक संपदा ने सदा ही विदेशियों को भी आकर्षित किया है। भारत की खोज करने के लिए कई साहसिक यात्रियों ने बहुत ही साहस भरी यात्राएं करी। जैसे आपने नाम सुना है कोलंबस, ये स्पेन का नाविक था और इसने भारत की खोज करने के लिए एक यात्रा प्रारंभ करी और भारत की खोज करते के करते ये अमेरिका में पहुंच गया था। खैर, इसके अलावा हमारे पास बार्थोलोम डायस और आ, एक नाविक हुए हैं। ये 1487 में निकले थे अपने देश से और ये केप ऑफ गुड होप जो आपने सुना होगा साउथ अफ्रीका में, आशा अंतरीप जिसको कहते हैं, वहाँ तक पहुँच गए थे, परंतु ये भारत तक नहीं आ पाए। परंतु अब बात कर लेते हैं 17 मई ऑफ 1498 की। तो यहाँ पर वास्को डी गामा जो थे वो भारत के पश्चिमी तट पर, जिसको हम कलिकट कहते हैं, वहाँ पहुँचने में सफल हो गए थे। तो इस प्रकार से भारत का यूरोपीय लोगों से संपर्क भी हो गया और एक समुद्री रास्ता भी हमें मिल गया। भारत में कई व्यापारिक कंपनियां आई, जैसे कि आपको पता होगा कि लगभग हमारे पास छः कंपनियां आई हैं विदेशी। सबसे पहले हमारे पास जो कंपनी आई थी वो आई थी 1498 में पुर्तगाली ईस्ट इंडिया कंपनी। इसके बाद 1600 ईस्वी के समथिंग में अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी आई और कुछ सालों बाद डच ईस्ट इंडिया कंपनी 1602 में भारत आई। फिर 1616 में हमारे पास एक नई कंपनी आएगी जो डेनिश होगी, डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी। फिर बहुत सारा समय बीतने के बाद सोलह ईस्वी के समय फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी भारत आएगी। और सबसे अंतिम दौर में छठी जो कंपनी है वो स्वीडिश ईस्ट इंडिया कंपनी होगी जो 1731 में भारत आएगी। तो सबसे पहले हमारे पास आने वाले जो थे पुर्तगाली थे और जो सबसे अंतिम आए थे वो थे स्वीडिश। बात करते हैं अगर पुर्तगालियों की, तो सर्वप्रथम पुर्तगाली नाविक जो वास्को डी गामा था 1498 में भारत आया और कलिकट पहुंच गया था। केप ऑफ गुड होप के मार्ग से 16 मई या 17 मई लगभग के फोर्टीन नाइन्टी एट में भारत के पश्चिमी तट पर स्थित कलिकट बंदरगाह ये पहुंचा और यहीं से यूरोपियों के बीच में समुद्र मार्ग की भी खोज इसने कर दी थी। नब्बे दिनों की समुद्री यात्रा के पश्चात वास्को डिगामा अबुल मनीद नामक एक गुजराती पथ प्रदर्शक की सहायता से कलिकट में पहुंचा था। यूरोपीय कंपनियों के रूप में सर्वप्रथम पुर्तगाली भारत आए। भारत में कलिकट के तात्कालिक हिंदू शासक जमोरीन ने वास्को डिगामा का स्वागत किया था। वास्को डिगामा के भारत आगमन से पुर्तगालियों और भारत के मध्य जो व्यापारिक संबंध था, एक नवीन अध्याय की उसने शुरुआत भी हो गई। वास्को डिगामा ने भारत आने और पुर्तगाल वापस जाने के क्रम में आ, कुल जो है वो लगभग यात्रा व्यय का साठ गुना जो अधिक कमाई की थी वो उसने अपना शेयर दिखाया वहाँ पे। तो यहाँ पे ईस्ट इंडिया कंपनी को लगा कि बहुत अच्छा फ़ायदा है, तो पुर्तगाली ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना 1498 में यहाँ पे हो जाती है। पुर्तगालियों ने अपनी पहली व्यापारिक कोठी कोचीन में खोली थी। अच्छा, याद रखिएगा, पुर्तगाली आए थे तो आलू लेकर आए थे। किसी भी एग्जाम में अगर आए कि आलू कहाँ से आया तो पुर्तगाल से। पुर्तगालियों ने अपनी पहली व्यापारिक कोठी जैसे कोचीन में खोली और इसके बाद सर्वप्रथम यूरोपीय देश जो है पुर्तगाल, वो भारत में उसने अपना उपनिवेश बनाया। पुर्तगालियों के भारत आगमन के दो मुख्य उद्देश्य थे। पहला है अरबों और वेनिस के व्यापारियों का भारत से जो प्रभाव था उसको खत्म करना चाहते थे और दूसरा है ये ईसाई धर्म को भारत में फैलाना चाहते थे। भारत आने वाला दूसरा पुर्तगाली जो था वो पेट्रो अल्वारेस केम्ब्रॉल था। पुर्तगालियों ने केम्ब्रॉल के नेतृत्व में ही कलिकट में प्रथम कारखाना भी खोला था। पुर्तगालियों ने भारत में कलिकट, दमन एवं दीव, गोवा, हुगली इनके बंदरगाहों पर व्यापारिक कोठियाँ स्थापित की। वास्को डिगामा भारत में दूसरी बार 1502 ईस्वी में आया था। 1503 ईस्वी में उसने कोचीन में अपना प्रथम दुर्ग की स्थापना की। पुर्तगालियों ने भारत में स्थापित अपनी बस्तियों को देखरेख हेतु 1505 में होगा फ्रांसिस्को दी अल्मेडा को प्रथम पुर्तगाली वायसराय बनाकर भेजा और 1509 ईस्वी तक ये भारत में रहा। फ्रांसिस्को दी अल्मेडा ने 1509 के आसपास मिस्र, तुर्की और गुजरात की संयुक्त सेनाओं को परास्त कर दिया। दीव पर पुर्तगालियों का संपूर्ण अधिकार हो गया था। पुर्तगालियों का दूसरा वायसराय बनकर आया अल्फांसो द अल्बुकर्क। 1509 ईस्वी में ये भारत आया था। अल्बुकर्क ने 1510 ईस्वी में गोवा को जो बीजापुर के शासक यूसुफ आदिल शाह था उससे जीत लिया था। तो अगर आपकी एग्जाम में प्रश्न आए कि यूसुफ आदिल शाह को हराने वाला पुर्तगाली कौन था, तो अल्बुकर्क। उसने कोचीन को अपना मुख्यालय बनाया और अल्बुकर्क की मृत्यु जो थी वो 1515 ईस्वी में हो गई। उसने गोवा में ही दफना दिया गया। तो अल्बुकर्क की अगर कब्र पूछी जाए तो कहाँ पर है? गोवा में। संथोम दक्षिण पूर्वी पुर्तगालियों का एकमात्र बस्ती थी। इसके अलावा जो पुर्तगाली वायसराय थे नीनो डी कुन्हा, ये 1530 ईस्वी में अपना मुख्यालय कोचीन से गोवा स्थानांतरित कर लेता है। नीनो डी कुन्हा ने गोवा को पुर्तगाली साम्राज्य की भारतीय राजधानी बना दिया।
कुन्हा के नेतृत्व में पुर्तगालियों का भारत में बसीन पर 1534 ईस्वी में और फिर 1535 में दीव पर भी अधिकार हो गया। कुन्हा के बाद जोआ डी कोस्ट्रो भारत में अगला पुर्तगाली वायसराय बना। 1518 में पुर्तगालियों ने कोलंबो में और फिर मलक्का में कारखानों की स्थापना की। 1559 ईस्वी में पुर्तगालियों ने भारत के कई क्षेत्रों को अपने अधीन कर लिया था, जैसे गोवा, दमन द्वीप, बसीन, सालेसर, बॉम्बे, हुगली, संथोमी, चोल आदि कई ऐसे क्षेत्र से जो पुर्तगालियों के अधीन आ गए थे। कॉर्ड्स व्यवस्था, अगर बात करें कॉर्ड्स व्यवस्था की तो पुर्तगाली अपने अधिकार क्षेत्र में आए सामूहिक मार्गों पर सुरक्षा कर की वसूली करते थे। इसी व्यवस्था का नाम उन्होंने कॉर्ड्स व्यवस्था रखा था। संत जेवियर की अगर बात करें तो 1542 ईस्वी में ये भारत आए थे। उसे कई भारतीयों को ईसाई धर्म के धर्मांतरण भी करवाया था। 1560 ईस्वी में गोवा को पुर्तगालियों ने ईसाई धर्म न्यायालय की स्थापना भी की थी। भारत में कैथोलिक स्थापत्य कला की शुरुआत पुर्तगालियों ने की थी। पुर्तगालियों ने भारत आगमन से भारत में जहाज़ निर्माण, प्रिंटिंग प्रेस, तंबाकू और आलू की खेती का आविष्कार भी यहीं पे हो गया था। पुर्तगालियों ने भारत में पंद्रह ईस्वी में गोवा में प्रथम प्रिंटिंग प्रेस की स्थापना भी की थी। तो अब अगर कभी प्रश्न पूछा जाए कि प्रथम प्रिंटिंग प्रेस कहाँ स्थापित हुई तो गोवा में हुई थी। अगर बात की जाए इसके बाद आने वाले अंग्रेज़ों की तो इसके बाद है भारत में आने वाले डच।